दोस्तों बिग बोस का आज का वीकेंट के बार एपिसोड काफी धमाल का हुआ क्योंकि दोस्तों पहली बार ऐसा हुआ है जब शो के नई होस्ट अनील कपूर ने घरवालों की क्लास लगाई हो और घरवालों का जो असली चहरा है वो एक दूसरे के सामने लेकर आई दिरसल दोस्तों आज वीकेंट के बार एपिसोड के दोरान अनील कपूर ने घरवालों को बताया कि वोटों की कमी के चलते इस बार नेजी खर से बेघर हो सकते हैं लेकिन इससे पहले वे घर के सभी सदशों से पूछते हैं कि एक बात बताओ आपको क्यों लगता है कि नेजी को घर से क्यों बेघर नहीं होना चाहिए इस दोरान सब लोग अपने अपने आपिनियन बताते हैं और जब सना का नंबर आता है यानि कि सना मकबूल का तो उस दोरान पहले तो अनील कपूर सना को कहते हैं कि आप बताइए कि नेजी को घर से क्यों बेघर नहीं होना चाहिए इसके बात सना मकबूल यहाँ पर अपना रीजन बताते हुए कहती है कि मैं नहीं चाहती हूँ नेजी घर से बेघर हो जाए क्योंकि मैं चौहाती हूँ नीजी घर में रुके मेरी उसके साथ एक जैनुवन फिलिंग है वह मेरा दिल से दोस्त है जैनुवन दोस्ती है हमारी यह सुनकर अनील कपूर घरवालों की सामने सेना मकबूल कासली चहरा लेकर आई और कहने लगे कि पूरा हफता तो आप घर के बागी सदर्शों के सामने जो नीजी है उनकी बुराया कर रहे थे नीजी की पीट पीछे उसको भला बुरा कह रहे थे उसका मजाक उड़ा रहे थे लेकिन अब जब जाने की बारी है तब आप कह रहे हैं कि भई दोस्ती है यारी है और आपकी पकी दोस्ती है यन्वन दोस्ती है लेकिन कहीं न कहीं अनील कपूर आज पहली बार घरवालों की जो क्लैरिटी है वो सुनने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं समझते हैं यहाँ पर सना मकबूर को बोलने का मुका नहीं मिला और नेजी को ये सलहा दी गई कि यहाँ पर कोई भी किसी का सगा नहीं है भाई यह सना जो है वो तेरी दोस्ती का फायदा उठा रही है फिल्हाल क्या कहना चाहेंगे इस पूरे मुद्दे को लेकर अपनी राए नीचे कॉमेंट फोक्स में बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद